पूरू उपमुक्यमंत्री सचिन पाइलेट समर्थक गुट को मिला बड़ापद राखी गोतम को राजस्थान महिला कॉंग्रेस की कमान सौपई गई ये एसीसी ने राखी गोतम को राजस्थान महिला कॉंग्रेस का ध्यक्ष बनाया है इससे पहले राखी गौतम ने बीते चुनाव में कोटा दक्षिन से चुनाव लड़ा था प्रुदेश कॉंग्रिस कारिकारणी में उन्हें सचीव से प्रमोट कर महा सचीव भी बनाया गया था बतादे कि राखी गौतम को सचिन पाइलिट समर्थक माना जाता है इस न्यूक्ति को सचिन पाइलिट की चुप्पी के साथ जोड़ कर देखा जा रहा है करीब देड़ साल से राखी गौतम की रूप में नए अध्यक्ष मिल गई पूरू उपमुखे मंत्री सचिन पाइलिट समर्थक गुट को मिला बड़ापत राखी गौतम को राजस्थान महिला कॉंग्रेस की कमान सौपई गई ये ICC ने राखी गौतम को राजस्थान महिला कॉंग्रेस का अध्यक्ष बनाया है इससे पहले राखी गौतम ने बीते चुनाव में कोटा दक्षिन से चुनाव लड़ा था प्रुदेश कॉंग्रिस कारिकारणी में उन्हें सचीव से प्रमोट कर महा सचीव भी बनाया गया था बता दे कि राखी गौतम को सचिन पाइलिट समर्थक माना जाता है इस न्यूक्तिय को सचिन पाइलिट की चुपपी के साथ जोड़ कर देखा जा रहा है करीब देड़ साल से राजस्सान महिला कॉंग्रेस अध्यक्ष का पद खाली था देड़ साल पहले जब रहाना रियास को महिला आयोक का अध्यक्ष बनाया गया तो राजस्सान कॉंग्रेस महिला अध्यक्ष का पद खाली हो गया ऐसे में लंबे इंतजार के बाद ही सही राखी गौतम के रूप में नए अध्यक्ष मिल गई पूरू उपमुखे मंत्री सचिन पाइलिट समर्थक गुट को मिला बड़ापत राखी गौतम को राजस्थान महिला कॉंग्रेस की कमान सौपई गई ये ICC ने राखी गौतम को राजस्थान महिला कॉंग्रेस का अध्यक्ष बनाया है इससे पहले राखी गौतम ने बीते चुनाव में कोटा दक्षिन से चुनाव लड़ा था प्रुदेश कॉंग्रिस कारिकारणी में उन्हें सचीव से प्रमोट कर महा सचीव भी बनाया गया था बता दे कि राखी गौतम को सचिन पाइलिट समर्थक माना जाता है इस न्यूक्तिय को सचिन पाइलिट की चुप्पी के साथ जोड़ कर देखा जा रहा है गरीब देड़ साल से राखी सान महिला कॉंग्रेस अध्यक्ष का पत खाली था देड़ साल पहले जब रहाना रियास को महिला आयोक का अध्यक्ष पनाया गया तो राखी सान कॉंग्रेस महिला अध्यक्ष का पत खाली हो गया ऐसे में लंबे इंतजार के बाद ही सही राखी गौतम के रूप में नए अध्यक्ष मिल गई पूरू उपमुक्यमंत्री सचिन पाइलेट समर्थक गुट को मिला बड़ापर राखी गौतम को राजस्थान महिला कॉंग्रेस की कमान सौपई गई इस से पहले राखी गौतम ने बीते चुनाव में कोटा दक्षिंड से चुनाव लड़ा था प्रोदेश कौंग्रेस कारिकारणी में उन्हें सचिव से प्रमोट कर महा सचिव भी बनाया गया था बतादे कि राखी गौतम को सचिन पाइलेट समर्थक माना जाता है इस न्यूक्तिय को सचिन पाइलिट की चुपपी के साथ जोड़ कर देखा जा रहा है करीब डेट साल से राजसान महिला कॉंग्रेस अध्यक्ष का पत खाली था डेट साल पहले जब रहाना रियास को महिला आयोक का ध्यक्ष बनाया गया तो राजसान कॉंग्रिस महिला ध्यक्ष का पद खाली हो गया ऐसे में लंबे इंतिजार के बाद ही सही राकी गौतम के रूप में नए ध्यक्ष मिल गई